Assalam o Alikum viewers, welcome and welcome back to my YouTube channel AROOJ Management Science Expert. आज की वीडियो रिक्वेस्टेड वीडियो है और बहुत इजी एंड सिंपल टॉपिक है components of business, यानी बिज़नेस को उनकी एक्टिविटीज़ के according different parts and categories में डिवाइड कर दिया गया है। कुछ बिज़नेस जो होते हैं क्योंकि वो प्रोडक्शन से रिलेटेड होते हैं, यानी चीज़ें बना रहे होते हैं, और कुछ बिज़नेस जो होते हैं वो गुड्स एंड सर्विसेज को आगे कंज्यूमर तक बेचते हैं या डिस्ट्रीब्यूट करते हैं प्रॉफिट अर्न करने के लिए। ठीक है, बिज़नेस का मेन पर्पस प्रॉफिट अर्न करना ही होता है, लेकिन बिज़नेस के काम अलग अलग हो सकते हैं। ठीक है, इसीलिए कुछ बिज़नेस जो होते हैं वो चीज़ों को बनाते हैं और कुछ जो बिज़नेस होते हैं वो चीज़ों को बेचते हैं आगे। ठीक है, अब इसी इन्हीं चीज़ों को देखते हुए, इन्हीं एक्टिविटीज़ को देखते हुए उनको डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया है, जिसमें सबसे पहला जो है वो है industry और दूसरा है Commerce. फर्स्ट कंपोनेंट है industry. Industry में वो तमाम एक्टिविटीज़ इंक्लूड होती हैं जिसमें प्रोडक्ट को बनाया जाता है, यानी कि पूरा प्रोसेस किया जाता है गुड्स को तैयार करने के लिए, और या फिर एक्सट्रैक्शन की जाती है गुड्स की। ठीक है, यानी ज़मीन की सतह से या तो निचली सतह से या ज़मीन के ऊपर से उस प्रोडक्ट को एक्सट्रैक्ट किया जाता है। तो ये तमाम जो प्रोसेस होते हैं इसको कहते हैं कि ये industry से रिलेटेड है, यानी industry में गुड्स को प्रोड्यूस किया जाता है, प्रोसेस से गुजारा जाता है ताकि वो कंज्यूमर तक यूज़ करने के काबिल हो। ठीक है, अब है Types of Industries, यानी Industries को कितनी टाइप्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट है extractive industry. Extractive industry में वो तमाम एक्टिविटीज़ इंक्लूड होती हैं जिसमें गुड्स को एज अ रॉ मटेरियल निकाला जाता है कि ज़मीन के अंदर से या ज़मीन के ऊपर से, या फिर फिनिश गुड्स ही होती हैं उसको, यानी जैसे निकाला है वैसे उसको सेल कर देना है। यानी जैसे हम सब्जियां, कुछ फल जो हैं वो ज़मीन, देखिए हम सब्जियां और फल हैं, कुछ होते हैं ज़मीन के नीचे से निकाले जाते हैं, कुछ ज़मीन के ऊपर से, तो ये होती है, ये Extractive Industries से रिलेटेड होते हैं। इसी तरह से जो गोल्ड निकालना, कोयला और ये आयरन वगैरह जो ज़मीन के अंदर से निकाला जाता है, यानी माइनिंग होती है, तो वो इस industry से रिलेटेड होते हैं, या एग्रीकल्चर से रिलेटेड या फॉरेस्ट्री या फिशरीज़ जो ज़मीन से रिलेटेड होती हैं चीज़ें, उनको कहते हैं ये Extractive Industries हैं। फिर है second industry genetic industry. Genetic industries में वो तमाम एक्टिविटीज़ इंक्लूड होती हैं जिसमें प्लांट्स की या एनिमल्स की रिप्रोड्यूसिंग होती है, यानी दोबारा से उनकी ग्रोथ के लिए काम किया जा रहा होता है। जैसे इसमें बेस्ट एग्जांपल्स हैं कैटल ब्रीडिंग फार्म की, जो पोल्ट्री फार्म है उसकी, उसमें यानी एनिमल्स की रीग्रोथ के लिए काम होता है। इसके अलावा जो है इसमें प्लांट नर्सरीज़ की, यानी छोटे छोटे पौधे लगाए गए होते हैं ताकि वो फ्यूचर में प्लांट बने, बड़ा दरख्त बने और उससे मज़ीद प्रोडक्शन स्टार्ट हो, वो हमें बेनिफिट दें। तो इनका मेजर पर्पज़ होता है कि इसमें प्लांट्स एंड एनिमल्स को रिप्रोड्यूस करना प्रॉफिट अर्न करने के लिए। उसके बाद जो थर्ड industry है वो है constructive industry. इसके नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड काम होता है, जिसमें जैसे रोड वगैरह जो कंस्ट्रक्ट करनी होती हैं, डैम बनाने होते हैं, ब्रिज बनाने होते हैं या कनाल्स, बिल्डिंग्स, तो यानी कि इसमें कंस्ट्रक्शन से या तामीरात से रिलेटेड ये इंडस्ट्री होती है। इसमें सिर्फ चीज़ों को बनाया जाता है, हाउस कंस्ट्रक्शंस हो सकती हैं। तो ये एक यानी आसान सी एक टाइप है, ये तो आसानी से आपको समझ आ जाएगी। फोर्थ जो इंडस्ट्री है वो Manufacturing industry है, यानी ऐसी एक्टिविटीज़ इसमें इंक्लूड होती हैं जिसमें रॉ मटेरियल यानी ऐसी प्रोडक्ट या ऐसी चीज़ जो भी इस्तेमाल करने के काबिल ना हो उसे रॉ मटेरियल कहते हैं, या या सेमी फिनिश गुड हो यानी कि कुछ उसमें काम कर दिया गया हो लेकिन वो अभी कंप्लीट ना हो, ठीक है। तो ऐसी प्रोडक्ट को फिनिश गुड में कन्वर्ट किया जाता है ताकि वो इस्तेमाल करने के काबिल हो, ठीक है। तो वो तमाम जो एक्टिविटीज़ होती हैं उसे Manufacturing industry कहते हैं। जैसे एक एग्जांपल ले लेते हैं कि जैसे एक लकड़ी है, अगर हम उसे फर्नीचर बनाना चाहते हैं तो वो लकड़ी एक रॉ मटेरियल है, वो भी काबिल नहीं है इसके कि हम उसको यूज़ कर सकें। लेकिन जैसे ही हम उसको उस पर प्रोसेसिंग करते हैं, उससे फर्नीचर तैयार करते हैं, तब वो एक फिनिश गुड में कन्वर्ट होगी, तभी उसको मार्केट में लेकर आया जाएगा कि वो सेल हो। तो ये एक एग्जांपल है Manufacturing industry की। उसके बाद जो फाइव इंडस्ट्री है वो services industry है, क्योंकि अभी तक हमने जो की थी वो प्रोडक्ट से रिलेटेड थी जो टेंजिबल थी, लेकिन अब है सर्विसेज यानी इनटेंजिबल हैं जो नज़र नहीं आती हैं लेकिन वो भी सेल की जाती हैं प्रॉफिट अर्न करने के लिए। इसमें डिफरेंट प्रोफेशनल्स या प्रोफेशंस आ जाते हैं, जैसे डॉक्टर्स हैं, लॉयर हैं, टीचर हैं। तो ये सारी जो एक्टिविटीज़ होती हैं ये सर्विसेज हैं, ये प्रॉफिट अर्न करने के लिए सर्विसेज दी जा रही हैं, ठीक है। ये ऐसा कुछ नहीं है कि आपको प्रोडक्ट आपने दी है किसी को, क्योंकि अभी तक जितनी इंडस्ट्रीज़ में काम हो रहा था वो सारी प्रोडक्ट से रिलेटेड था, टेंजिबल था, लेकिन ये है इनटेंजिबल जिसको हम छू नहीं सकते, लेकिन हम सर्विसेज दे के प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं, ठीक है। तो ये इंडस्ट्रीज़ की टाइप्स थी। और जो सेकंड इसकी कंपोनेंट है बिज़नेस का वो है Commerce, क्योंकि इंडस्ट्री में हमने पढ़ा था कि उसमें गुड्स को या सर्विसेज को सेल किया जाता है या प्रोडक्शन की जाती है, लेकिन Commerce में बाइंग एंड सेलिंग होती है चीज़ों को, यानी इसमें तिजारत होती है, बाइंग एंड सेलिंग होती है किसी ना किसी गुड्स की, यानी गुड्स को एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसफ़र किया जाता है या अल्टीमेट कंज्यूमर तक पहुंचाया जाता है प्रोड्यूसर से लेकर। अब Commerce जो है उसको भी फर्दर टू कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, एक Trade है और एक Aids to Trade है, ठीक है। सबसे पहली है Trade. ट्रेड्स का आपको पता है बाइंग एंड सेलिंग होती है जिसमें गुड्स की गुड्स को एक्सचेंज किया जाता है, सर्विसेज को बायर बायर और सेलर्स के दरमियान में होती है ये, यानी प्रॉफिट अर्न करने के लिए एक चीज़ को सेल करता है और दूसरा उसके बदले में पैसे देता है, यानी दोनों पार्टीज़ अपने बेनिफिट के लिए बाइंग एंड सेलिंग करती हैं। और जो Trade होती है उसमें टाइप्स उसकी हैं internal trade, external trade. Internal का आपको पता है जो कि कंट्री के अंदर रहते हुए डिफरेंट सिटीज़ के दरमियान होती है, उसको कहते हैं इंटरनल Trade, जिसमें जो बायर होते हैं या सेलर होते हैं यानी बेचने वाला और ख़रीदने वाला, वो एक मुल्क के अंदर रहते हैं, ठीक है। और सेकंड जो है वो एक्सटर्नल Trade है, उसमें एक कंट्री से हट के यानी दूसरी कंट्री, दो या दो से ज़्यादा कंट्रीज़ मिलकर बाइंग एंड सेलिंग करती हैं, यानी इसमें इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट होती है। इसमें जो बायर एंड सेलर्स होते हैं वो डिफरेंट कंट्रीज़ में होते हैं, तो वो होती है एक्सटर्नल Trade. उसके बाद थर्ड है होलसेल Trade. होलसेल Trade होती है जिसमें लार्ज क्वांटिटी में चीज़ों को परचेज़ किया जाता है और उनको रिटेलर्स को रीसेल किया जाता है ताकि वो मज़ीद आगे चीज़ों को सेल करें। यानी जो रिटेलर्स होते हैं, यानी जो शॉपकीपर्स होते हैं, ये होलसेल मार्केट से जाके चीज़ें लेकर आते हैं बल्क में और जो बहुत इकॉनमिकल मिल जाती हैं उनको, और आगे कंज्यूमर को वो सेल करते हैं। उसके बाद फोर्थ है रिटेल ट्रेड्स। रिटेल ट्रेड्स में वही चीज़ है कि जो होलसेलर से रिटेलर से लेकर आते हैं चीज़ों को, उसको आगे फाइनल कंज्यूमर्स तक पहुंचाते हैं, लेकिन वो स्मॉल क्वांटिटी में चीज़ों को कंज्यूमर को सेल करते हैं। जैसे कि वो जब ख़रीदते हैं होलसेलर से तो वो बल्क में ख़रीदते हैं। अब जो सेकंड कैटेगरी है Commerce की वो है Aids to Trade, यानी कि वो कौन सी चीज़ें हैं जिसकी वजह से ट्रेड्स में आसानियाँ पैदा होती हैं। सबसे पहले है ट्रांसपोर्ट, यानी ट्रांसपोर्टेशन की बड़ी सहूलत होना ज़रूरी है क्योंकि एक जगह से दूसरी जगह चीज़ें पहुंचानी है तो ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी का होना ज़रूरी है। आ, उसके बाद इंश्योरेंस बहुत हेल्पफुल होती है क्योंकि इंश्योरेंस अगर गुड्स की हुई भी है और अचानक कोई सैलाब आ गया है या गुड्स में आ, मसला हो गया है, डिफेक्टेड हैं गुड्स, तो इंश्योरेंस के थ्रू वो रिस्क मिनिमाइज़ हो सकता है, कम हो सकता है। उसके बाद वेयर हाउसिंग की बड़ी अहम ज़रूरत होती है क्योंकि गुड्स को स्टोर किया जा सकता है ज़्यादा से ज़्यादा बल्क में और फ्यूचर में डिमांड देखते हुए भी चीज़ों को स्टोर करने के लिए वेयर हाउस की ज़रूरत होती है, तो ये भी बहुत हेल्पफुल होता है। इसके बाद बैंकिंग, यानी अगर आपने बायर एंड सेलर्स को फाइनेंस की ज़रूरत है चीज़ों को ख़रीदने या बेचने के लिए, तो बैंक की फैसिलिटी का होना बड़ा ज़रूरी है। बैंक बड़ा अहम रोल अदा करता है इसमें। उसके बाद एडवर्टाइजमेंट है। गुड्स की एडवर्टाइजमेंट अगर हो गई, एडवर्टाइज़ किया जाएगा न्यूज़पेपर के थ्रू, मैगज़ीन्स के थ्रू, रेडियो, टेलीविजन्स या इंटरनेट के थ्रू, उस एडवर्टाइजमेंट के थ्रू तो लोग ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को ख़रीदेंगे। तो एडवर्टाइजमेंट के थ्रू भी Trade जो है वो बहुत आसान हो जाती है। तो ये सारी थी Aids to Trade. होप करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स के थ्रू बताएं आपको वीडियो कैसी लगी है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि मेरी तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिले। और आप सब अपना ख्याल रखें, मुझे अपनी दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।